किसी ने मुझसे पूछा कि सक्सेस क्या होता है, what is success. बड़ा सोचने के बाद, काफी समझने के बाद मैं इसका जवाब देने के लिए आप सबके सामने आया हूं। डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन सक्सेस क्या है। मैं यह समझता हूं किसी के लिए सक्सेस कुछ हो सकता है, किसी के लिए सक्सेस कुछ और हो सकता है, मगर एक कोर प्रिंसिपल है जो सभी के लिए वो तो कॉमन होता ही है और होगा ही। वो क्या है वो मैं आज डिस्कस करने के लिए सक्सेस के थ्रू आया हूं आप लोगों के सामने। तो पहले इसका जवाब ढूंढते हैं, सक्सेस क्या है। मैं अलग-अलग एग्जाम्पल से इसको समझाता हूं। एक स्टूडेंट है जिसको एग्जाम देना है, उसके लिए सक्सेस क्या होगा? उसके लिए अच्छे मार्क्स आना सक्सेस है। एक हाउसवाइफ के लिए सक्सेस क्या है? घर का अच्छे से ख्याल रखना, घर परिवार का अच्छे से ख्याल रखना, बच्चों के अच्छे से केयर करना, घर की अच्छे से केयर करना, अच्छे डिसिप्लिन बना के रखना, ये सक्सेस है एक हाउसवाइफ के लिए। एक बिजनेसमैन के लिए सक्सेस क्या है? बिजनेस ग्रो करे, खूब पैसे कमाए। एक सेल्स वाले के लिए सक्सेस क्या है? सेल्स टारगेट का अचीव होना, इंसेंटिव का मिलना। डिपेंड करता है सिचुएशन टू सिचुएशन, सभी के लिए सक्सेस के मायने अलग हो सकते हैं, मगर ये स्टेप बाय स्टेप चेंज होते रहते हैं। बिजनेसमैन के लिए सिचुएशंस चेंज हो सकती हैं, हाउसवाइफ के लिए चेंज हो सकती हैं, बच्चों के लिए चेंज हो सकती है, स्टूडेंट्स के लिए चेंज हो सकती हैं, सेल्स वाले के लिए भी चेंज हो सकती हैं, किसी वकील की अलग हो सकती हैं, किसी मेरे ऐसे वीडियो बनाने वालों के लिए अलग हो सकता है सक्सेस, कोई अगर पब्लिक स्पीकिंग करता है उसके लिए सक्सेस अलग हो सकता है। सभी के लिए प्राइमरी फेज में सक्सेस एक स्टेप पार कर लेने के बाद दूसरे स्टेप पर पहुंच जाते हैं, सक्सेस की परिभाषा बदल जाती है। मगर जो मैंने अंत में कोर ढूंढा वो ढूंढा happiness. Success is equal to happiness, ये फाइनल कंक्लूजन है। यदि कोई बच्चा कहता है कि मुझे एग्जाम में अच्छे नंबर आए, उसके नंबर अच्छे आ जाते हैं, वो सक्सेसफुल मान लेगा, कहेगा फर्स्ट पेज क्रॉस हो गया। मगर एंड रिजल्ट क्या आ रहा है? एंड रिजल्ट आ रहा है खुशी, हैप्पीनेस। हाउसवाइफ के लिए हैप्पीनेस, बिजनेसमैन के लिए क्या, पैसे कमा लिया उसने बहुत सारा, हैप्पीनेस। किसी के लिए हेल्थ हो सकता है सक्सेस, कि मैं हेल्दी रहूं, ये उसका हैप्पीनेस है। सभी के सक्सेस के मायने अंत में जाकर के खुशी में जाकर खत्म हो जाते हैं। तो क्या हम इसको बोल सकते हैं success is equal to happiness? बिल्कुल बोल सकते हैं और यही बोला जाना चाहिए। कोई यदि आपसे कोई एक शब्द में पूछे सक्सेस क्या है, खुशी बोल करके चुप हो जाइएगा, हैप्पीनेस बोल के चुप हो जाइएगा, क्योंकि सक्सेस ही खुशी है। मैंने इसको बड़े लंबे कोशिश के बाद इस वीडियो को शूट करने आया हूं। बड़े लंबी दिनों तक मैंने इस पर काम किया है, तब मैं इस रिजल्ट पर आया हूं।
किसी ने मुझसे पूछा काउंटर क्वेश्चन इसको लेकर के, किसी हत्यारे के लिए मर्डर करने में सेटिस्फैक्शन आता हो और मर्डर करना उसका टारगेट हो तो क्या वो सक्सेस मान लेंगे? मैं कहता हूं हां, मान लेंगे, क्योंकि अगर वो कर लेता है, उसका काम पूरा हो जाता है, तो उसमें उसको खुशी मिलती है। टेलर का एक सिद्धांत था, बहुत बड़े फिलोसफर हैं टेलर, उनका सिद्धांत था हमें हर व्यक्ति से कुछ ना कुछ सीख लेना चाहिए। हर व्यक्ति से के पास कुछ ना कुछ ऐसा होता है कि हमें उससे वो चीज सीख लेनी चाहिए, क्योंकि हर व्यक्ति यूनिक है, हर व्यक्ति की यूनिक क्वालिटीज हैं। उन्होंने एक सिद्धांत में कहा, हत्यारे से हमें चाकू में धार लगाना सीख लेना चाहिए। मैं कहता हूं सिगरेट पीने वाले से कितनी भी तेज हवा चल रही हो, माचिस जलाना सीख लेना चाहिए। हर आदमी के अंदर कुछ ना कुछ क्वालिटीज होती हैं, हमें उससे वो क्वालिटीज सीख लेनी चाहिए, किस सिचुएशन में उसमें कैसे बर्ताव किया जाता है या बर्ताव किया जाना चाहिए। यही है सक्सेस। तो सक्सेस का प्रिंसिपल जो लास्ट में निकल के फॉर्मूला आ रहा है, स्माइल आ रहा है, हैप्पीनेस आ रहा है, तो हमें क्या करना चाहिए? हमेशा खुश रहना चाहिए, खुशी की एक्सट्रीम पर रहना चाहिए, हमेशा एंजॉय करते रहना चाहिए। समय कैसा भी चल रहा हो, किसी का समय हमेशा परफेक्ट नहीं चलता। एक इकोनॉमिक्स का फॉर्मूला भी है जिसमें कि अगर ग्राफ ऊपर जा रहा है तो नीचे आएगा ही आएगा, तो उनका नीचे आ रहा है तो एक एनर्जी का फॉर्मूला है, कहता है कि अगर आपने एनर्जी को कहीं पर मारा है तो एनर्जी कम बैक करके वापस आपके पास आएगा। उसी तरह से यदि आपके पोजीशन ऊपर जा रहा है तो नीचे आएगा ही आएगा। यदि आपके हैप्पीनेस की कंडीशन बहुत टॉप पर है तो ये मान के चलिए आपके पास थोड़ा बहुत दुख आने वाला है। ये लाइफ का होता ही है, किसी का बहुत ज्यादा आने वाला है, किसी का कम आने वाला है, मगर दुख आ जाए या खुशी रह जाए, एक बैलेंस बना के रखिएगा और खुशी और स्माइल अपने फेस से दूर मत होने दीजिएगा, वो हमेशा वो बना कर रखिए, वो बना कर रखेंगे जीवन जी पाएंगे। किसी की बड़ी अच्छी लाइन है, किसी ने कहा था यदि आपने बहुत अच्छा घर ले लिया, नई गाड़ी ले ली, नए अच्छे कपड़े पहन लिए, मगर आप तब तक सक्सेसफुल नहीं हैं जब तक आपको वो सब पा लेने के बाद खुशी नहीं मिलती है। कहते हैं बहुत अच्छे कपड़े पहन रखे हैं और स्माइल है ही नहीं फेस पे, तो कपड़े की कोई वैल्यू नहीं रह जाती, वो कपड़ा वो ग्रेस नहीं दे पाता जो स्माइल डाल देने के बाद वो कपड़ा दे पा रहा होता है। बहुत ही सब्जेक्टिव टर्म है सक्सेस, मगर मैं उसको बड़े ऑब्जेक्टिव टर्म में इसका एक शब्द में जवाब हैप्पी दे करके इस चीज को खत्म करता हूं। चलिए, उम्मीद करता हूं अच्छा लगा होगा, कुछ बातें समझ आई होंगी। और भी इस तरह के जो जो क्वेश्चंस मुझसे पूछे जाते हैं, जो जो क्वेश्चन आप लोग पूछ रहे हैं, उनके जवाब मैं ढूंढने की कोशिश करता हूं और जो थ्योरीज हैं उनके थ्रू भी उन पे जाने की कोशिश करता हूं। चलिए, मिलता हूं बहुत ही जल्दी नए वीडियो नए एनर्जी के साथ। Have a great day.